भांजी arti singh की शादी में मनमुटाव भुलाकर पहुंचे govinda. जी हां, 2016 से govinda और कृष्णा के बीच अनबन चल रही है और यही वजह है कि govinda ने arti singh से भी दूरी बना रखी थी। आपको ये बताएं कि govinda अपनी भांजी की शादी में आए, उनके बेटे यशवर्धन आए, लेकिन उनकी पत्नी सुनीता और बेटी टीना नहीं आए। दोनों परिवारों के बीच साल 2016 से ही लड़ाई चल रही है। आपको बता दें कि कश्मीरा की वजह से जो है govinda और उनके भांजे कृष्णा के बीच अनबन शुरू हुई थी। हुआ यूं था कि कश्मीरा ने ट्वीट कर दिया था जिसमें उन्होंने ये लिखा था कि लोग पैसे लेकर शादियों में नाचते हैं। ये बात govinda और उनकी पत्नी सुनीता को बुरी लग गई, जिसके बाद से उन्होंने krushna abhishek के साथ जो है दूरी बना ली। जी हाँ, वो जो है उनके परिवार, दोनों परिवारों का मिलना जुलना बंद हो गया और जिस शो में भी krushna abhishek होते थे वहां govinda नहीं आते थे। arti singh की शादी में govinda पुराने मतभेद भुलाकर आए, अपनी बहन की खातिर वो वहां पहुंचे। आपको बता दें कि arti singh की मां जो है 20 दिन की थी आरती, तब उनका निधन हो गया था, कैंसर हो गया था उनको, और govinda की बहन चल बसी थी, उनका नाम पद्मा था। और तब भी govinda जो है कृष्णा और आरती के लिए बहुत कुछ करते रहे, लेकिन बाद के दिनों में जब कृष्णा की शादी हुई तो उनकी पत्नी कश्मीरा से जो है सुनीता के रिश्ते बहुत बेहतर नहीं रहे और अनबन जो है बढ़ती रही। और उसके बाद कहा जाता है कि एक शो में govinda जो है कृष्णा के साथ उन्होंने काम करने से मना कर दिया था, जिसके बाद कश्मीरा ने ऐसा ट्वीट किया था कि लोग पैसे लेकर शादियों में नाचते हैं। और उसके बाद इस ट्वीट के बाद जो है दोनों के बीच अनबन काफ़ी बढ़ गई। एक बार तो ऐसा हुआ था कि govinda कपिल शर्मा शो में आए थे, लेकिन उस शो में कृष्णा नहीं थे, जिसके बाद जो है काफ़ी बातें बढ़ गई थी। आपको ये बताएं कि govinda जो है arti singh की शादी में आए तो उन्होंने ये कहा कि मैं यहाँ पर उनको आशीर्वाद देने आया हूँ, मैं कुछ भी ऐसा नहीं करना चाहता था जिससे वास्तु शब्द दोष हो। तो govinda की इस बात का जो है लोग तरह तरह का मतलब निकाल रहे हैं। लोग ये कह रहे हैं कि govinda बड़े हैं, उनको बड़प्पन दिखाना चाहिए। मान लीजिए घर के बच्चों से कुछ गलती हो गई तो उनको माफ़ कर देना चाहिए और घर की शादी में जो है उनको बिल्कुल अपने की तरह आना चाहिए। आपको ये बताएं कि arti singh के शादी के फंक्शन जो है पिछले 4-5 दिनों से चल रहे हैं, लेकिन govinda का परिवार न तो हल्दी सेरेमनी में आया, न मेहंदी सेरेमनी में दिखा, न संगीत नाइट में दिखा। शादी में भी जब govinda आए तो अपनी बीवी और बेटी को नहीं लेकर आए। तो इससे माना जा रहा है कि दोनों परिवारों में अब भी अनबन जारी है। govinda की पत्नी अब भी कश्मीरा से नाराज है। govinda की बेटी टीना आहूजा भी अपनी कज़न आरती की शादी में नहीं आई और इस वजह से माना जा रहा है कि govinda के परिवार में तनाव खत्म नहीं हुआ। govinda बिल्कुल फॉर्मेलिटी निभाने के लिए जो है वहां पर आ गए ताकि दुनिया उनको कुछ ना कहे, लेकिन बहुत कम देर के लिए वो शादी में रुके और फौरन निकल गए। और जाते जाते उन्होंने ऐसी बात कह दी जिसके लोग जो है तमाम मतलब निकाल रहे हैं कि ये क्या हुआ कि मामा ये कह रहे हैं कि मैं कोई वास्तु दोष नहीं लेना चाहता, इसीलिए मैं यहाँ पर आ गया। तो यहाँ भी माना जा रहा है कि govinda को बड़प्पन दिखाना चाहिए, उनको कृष्णा और आरती और कश्मीरा को माफ़ कर देना चाहिए। आपको ये बताएं कि कश्मीरा ने कुछ दिन पहले ये भी कहा था कि वो मामा जी आएंगे तो उनके पैर छू लेंगी। तो इसका मतलब है कि कश्मीरा और कृष्णा जो है अपनी गलती की माफ़ी चाहते हैं, वो एक बार फिर से govinda के साथ पुराना और अच्छा संबंध बनाना चाहते हैं। लेकिन सुनीता और govinda जो है फिलहाल कश्मीरा की गलती पर उनको माफ़ करने को तैयार नहीं।